अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है जनाब आप सब लोगों के? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। Welcome करती हूँ आपको अपने जाने पहचाने से चैनल Thisismee World पर। मुझे किसी ने कमेंट करके बोला था कि आप बहुत तेज़ तेज़ बोल रही हैं, तो प्लीज़ थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता बोलें, इसलिए आज मैं कोशिश कर रही हूँ कि थोड़ा सा आहिस्ता आहिस्ता बोलने की कोशिश करूँ ताकि आपको मेरी बात समझ आए, आपसे जो मेरा कनेक्शन जुड़ा हुआ है वो बरकरार रहे। तो जनाब जी वो व्लॉग का स्टार्ट करते हैं। जैसे कि ईद की छुट्टियाँ ख़त्म हो गई हैं, सब अपने कामों की तरफ वापस लग पड़े हैं। जो मुसाफिर कराची या अपने शहरों में ईद मनाने के लिए आए थे वो सब अब जा रहे हैं, क्योंकि हर किसी को अपने कामों पे वापस जाना है, किसी को स्कूल्स वापस जाना है और मतलब ईद की छुट्टियाँ जैसे कि ख़त्म हो गई हैं, सब अपने अपने घरों में ठिकाने लग रहे हैं। तो अल्लाह ताला हर किसी को अपने घरों में खुश और आबाद रखे। तो मैं यहाँ पर आपको नज़र आ रही हूँ डाइवो के अड्डे पर। आप में से जिन जिन लोगों ने डाइवो का सफ़र किया होगा उनको अंदाज़ा हो गया होगा ये डाइवो का अड्डा है और यहाँ पर बस सर्विसेज हैं, पाकिस्तान की जानी मानी पहचानी बस सर्विस है ये। और यहाँ पर कौन आ रहा है जनाब? यहाँ पर आई है मेरी बहन इस्लामाबाद से, जिनको हम रिसीव करने गए थे, यानी कि दो दिन पहले वो मेरे घर आई थी। तो मैं आज इसके क्लिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस्लामाबाद से आई हैं मेरी बहन कराची, क्योंकि इनको अटेंड करनी थी यहाँ पर दो शादियाँ, तो ये आई हैं आज मेरी घर पहली दफ़ा, जब से मैंने घर चेंज किया है पहली दफ़ा आई हैं। तो हमने इनका welcome किस तरीके से किया है, आप बिल्कुल कह रहे होंगे कि क्या ये हिंदुआना रस्म है, लेकिन बस ऐसे ही दिल चाहा के कुछ अजीब सी हरकत करने पर तो मैंने कहा चलें जी खुशी का मौका है। वैसे भी मेहमान अल्लाह की रहमत है, तो हमने कहा जी चलें, घर में केक रखा हुआ है, ड्रीम केक वो भी, तो हमने कहा इनका welcome dream cake के साथ करते हैं। वैसे भी कहा जाता है हर अच्छे काम की शुरुआत मीठे से करनी चाहिए, तो यहाँ पर जी हम अपना ड्रीम केक एंजॉय कर रहे हैं। और आप इस प्यारे से पपी को देख सकते हैं। आप सोच रहे होंगे क्या स्ट्रीट डॉग को दिखा रही है और इस डॉग का हमारे से क्या ताल्लुक़ है। तो जनाब बड़ा गहरा ताल्लुक़ है कि बच्चों की जो ईदियाँ जमा हुई हुई थी, सारे मोहल्ले के जो बच्चे हैं, पाँच से छः इनके मेंबर्स हैं, तो उन्होंने बच्चों ने सारा क्या किया, काफ़ी दिन से इनके अंदर कोई बेचैनी चल रही थी, तो अचानक ये जब डॉगी सामने आया तो समझ आ गया कि इनकी ईदियाँ बच्चों की सारी कहाँ गईं। सारे बच्चों ने अपनी ईदियाँ मिलाकर तो ये एक डॉग को इन्होंने बाय कर लिया है छुप छुप कर और अपने पेरेंट्स को बताए बगैर। तो अब ये बेचारा सा पपी घर में तो आ गया है, लेकिन इसको रहने की कहीं जगह नहीं मिल रही, क्योंकि सारे पेरेंट्स परेशान हैं। जैसे कि हमारे इस्लाम में डॉग को घरों में रखना अलाउ नहीं किया जाता। बच्चों के लिए एंटरटेनमेंट के लिए कोई पेट्स वगैरह होने चाहिए, घर में थोड़ी सी रौनक रहती है, लेकिन डॉग ना हो बिल्कुल। इंसानी हमदर्दी के तौर पे हम इन लोग इनको खाना वगैरह दे देते हैं, दूध चिकन या जो भी घर में चीज़ अवेलेबल होती है वो बंदा इनको डाल देता है, लेकिन घर में डॉग नहीं होना चाहिए। एक तो रहमत के फ़रिश्ते नहीं आते, ऊपर से बेबरकती और और बहुत सारी चीज़ें रीज़न्स होते हैं। तो बस जी देखें इस डॉग का अब क्या हाल होता है और इसको यहाँ पर रहने की इजाज़त मिलती है मोहल्ले में कि नहीं, और इसके साथ क्या होता है। तो इसके बात के लिए ज़रूर नेक्स्ट व्लॉग तक आपने मेरे साथ रहना है और जो भी नए देखने वाले हैं ज़रूर मेरे चैनल को ज़रूर आपने सब्सक्राइब कर देना है, वीडियोस को लाइक कर देना है।
और प्यारा सा कमेंट कर दिएगा कि इस डॉग को यहाँ पर रहने की इजाज़त मिलनी चाहिए कि नहीं चाहिए या इसको वापस भेज देना चाहिए जहाँ से ये आया है। तो बस जी ये मामलात चल रहे हैं आजकल। बच्चों ने ईदी को किस तरीके से ठिकाने लगाया और पेरेंट्स की इजाज़त के बगैर इस डॉग को घर में ले आए, तो ये बात सही है या गलत है, आप लोग इस बारे में ज़रूर अपनी राय का इजहार कर दिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बहुत मज़ेदार सा डार्क चॉकलेट फज केक बन रहा है। मैंने सोचा था कि ईद पर केक बनाऊंगी और बच्चों ने काफ़ी अरसे से बोला हुआ था कि मम्मा रेड चॉकलेट वाला केक बना दें आप, बहुत मज़ेदार होता है आपके हाथ का। लेकिन ईद पर असल में घरों में इतने ज़्यादा केक्स और मीठे वगैरह हो गए थे, तो मैंने कहा था चलें जी कुछ दिन बाद बनाऊंगी, केक बनाएंगे लेकिन कुछ दिन बाद बनाएंगे, बच्चों की फरमाइश भी पूरी करनी थी। तो बस जी मज़ेदार सा choclate cake मेरा बेक होने ओवन में गया है और साथ में इसकी फ्रॉस्टिंग के लिए बहुत ही आसान सा बना रही हूँ, मुझसे ज़्यादा डेकोरेशन वगैरह और क्रीमों वाले काम नहीं होते, ना इतने ज़्यादा भारी केक खाए जाते हैं। तो बस मैंने ये नॉर्मल सी कुकिंग चॉकलेट ली है, हाफ़ बार इसका लिया, ढाई सौ ग्राम का था तो मैंने इसका हाफ़ बार लिया है और हाफ़ पैक इसमें मैंने टेट्रा पैक क्रीम का डाला है और इन सबको मिक्स करके थोड़ी सी मैंने इसके अंदर वो भी डाली, चॉकलेट चिप्स भी डाली थी और इसको मैंने ये डबल बॉयलर मेथड के ज़रिए इसको मैंने मेल्ट कर लिया है चॉकलेट को। और ये देख सकते हैं आप चॉकलेटी क्रीमी फ्रॉस्टिंग तैयार है, पता नहीं क्या कहते हैं इसको, लेकिन बस मैंने ऐसी हाथ से ही और चमचे की मदद से ही ज़रा सा डिज़ाइन बना दिया ताकि बच्चे खुश हो जाएं और ऊपर से भी चॉकलेट चिप का छिड़काव कर दिया है। देखने में भी ये केक काफ़ी मज़ेदार लग रहा है और यकीन जाने बहुत मज़ेदार बनकर रेडी हुआ था, बिल्कुल परफेक्ट जैसे बाज़ार के जैसा। घर में एक दो गेस्ट आए थे तो उनके आगे भी मैंने ये रखा तो उनको भी यकीन ना आया कि ये केक घर का बना हुआ है या बाहर का है। और इसके मैंने छोटे छोटे से ना पीसेस कर दिए थे, जैसे ब्राउनीज़ के होते हैं ना, ज़्यादा बड़े पीसेस नहीं किए थे, छोटे छोटे कर दिए थे और ऐसे अच्छा सा ट्रे में सजा दिया था, प्लेट में, सर्विंग ट्रे में। और इसकी जो साइड्स की एजेस हैं ये एक्स्ट्रा निकाल कर मैंने वैसे उसी वक्त बच्चों को दे दी थी, तो बच्चे के मोहल्ले के बच्चे भी आए हुए थे तो उन्होंने भी खा कर मतलब बच्चे भी खुश हो गए और मेरा काम भी हो गया। इसकी साइड की एजेस मैंने जो एक्स्ट्रा और जो टेढ़ी मेढ़ी होती हैं वो काट दी थी और इसके स्क्वायर पीसेस कर दिए थे। केक तो जनाब हमारा बनकर रेडी है। और ये मैंने घर में केक मतलब घर बनाया तो घर में ही है, लेकिन जो आजकल रेडीमेड बॉक्सेस मिलते हैं ना केक मिक्स के, तो वो अगर आप ले लें तो बिल्कुल परफेक्ट केक बनकर रेडी होगा। घर में ना मेज़रमेंट की परेशानी होगी, ना टेंशन होगी कि ये सही फूलेगा कि नहीं, सही बनेगा कि नहीं। तो आप ख़्याल से पाँच सौ रुपये का ये एक बॉक्स मिलता है और इसमें एक बड़े साइज़ का आपका तकरीबन डेढ़ पाउंड का केक बन जाएगा। और बाहर से भी हम इतने महंगे महंगे केक लेते हैं, ढाई तीन हज़ार से कम तो आजकल मिल नहीं रहा केक, जो अच्छी ब्रांडेड शॉप्स हैं या ज़रा अच्छी क्वालिटी वाले जहाँ पे केक्स मिलते हैं। तो ये केक आप घर में बना सकते हैं तकरीबन अगर पाँच सौ रुपये का या साढ़े चार सौ रुपये का एक ये बॉक्स है और साथ क्रीम और चीज़ें मिला के तकरीबन सौ से दो सौ रुपये ऊपर तकरीबन लगेंगे और घर में केक आपकी नज़रों के सामने और फ्रेश फ्रेश अच्छा मज़ेदार सा और बिल्कुल साफ़ सुथरा बनकर रेडी हो जाएगा। बच्चों को आप लंच बॉक्सेस में भी दे सकते हैं। वैसे भी ईद पर बच्चों की ईद मिलन पार्टी भी होती है स्कूल्स में तो केक्स मंगाए जाते हैं तो आप इस तरीके से घर में भी रेडी कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं। तो I hope आज की रेसिपी पसंद आई होगी, आज का छोटा सा व्लॉग आपको पसंद आया होगा। जाते जाते मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट किसी व्लॉग में नई किसी चीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।